Welcome to Vishal Jihuli. आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे infinite series का एक बहुत ही important question जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। याद रखिएगा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और इस क्वेश्चन को समझने के बाद, इस क्वेश्चन को बनाने के बाद आपको एक बेसिक आइडिया हो जाएगा कि अगर ऐसा क्वेश्चन आएगा, कोई ज़रूरी नहीं कि एग्जाम में आपको सेम टू सेम डाटा दे के क्वेश्चन पूछ ले, हो सकता है डाटा अलग हो, नंबर अलग हो, लेकिन क्वेश्चन सेम हो। तो आपको क्या करना है, वहाँ पे सेम अप्रोच लगाना है, यही अप्रोच के साथ आप चलेंगे तो आपको ऐसा क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा। चलिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आपको क्या करना है, कॉपी पेन लेके बैठना है, क्योंकि कॉपी पेन लेके नहीं बैठेंगे तो मैं गारंटी देता हूँ ये क्वेश्चन आपको शायद समझ में न आए। आपको कॉपी पेन लेके बैठना है, क्वेश्चन को लिखते हुए चलिएगा, जैसे लिखा हुआ है सेम टू सेम आप लोग लिखते हुए चलिएगा। मैं कोशिश करूँगा जितना धीरे हो सके मैं आपको बताऊँ। चलिए सबसे पहले क्वेश्चन दिया हुआ है, गिवन सीरीज इज, ये हमें कुछ सीरीज दिया हुआ है। सीरीज हमें कैसा है, two by one plus seven by fifteen plus twelve by fifty three plus seventeen by one twenty seven plus ऐसे हमें लिखा हुआ है five n minus three by two n cube minus one plus infinity तक ये सीरीज गया हुआ है। तो हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे चेक करना है। देखिए ऐसे आपको क्वेश्चन दिया होगा, उसके बाद चाहे ऐसे भी क्वेश्चन दे सकता है, चेक द कन्वर्जेंसी, यहाँ पे आपको ऐसे भी दे सकता है चेक द कन्वर्जेंसी, चाहे check the given series is convergence, ऐसे भी कुछ भी मतलब आपको क्वेश्चन दे सकता है। Check the convergency of series, check that the given series is convergent, check whether it is convergent और नॉन कन्वर्जेंट, या फिर check whether it is divergent, ऐसे कुछ भी क्वेश्चन आपको दे सकता है। आपको अगर ऐसा सीरीज दिया हुआ है, आपको कन्वर्जेंसी चेक करना है कि ये सीरीज कन्वर्जेंट है कि नहीं, डाइवर्जेंट है कि नहीं, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले देखिए यहाँ पे हमें सबसे पहले यू एन यानी कि एंथ टर्म को ढूंढना है। कभी भी आप infinite series का क्वेश्चन बना रहे हैं, आपको एंथ टर्म यानी कि एंथ जो नंबर है, टर्म है, इसको आपको ढूंढना है। तो एंथ टर्म यहाँ पे देखिए हमें दिया हुआ है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे लिख देंगे एंथ टर्म यानी कि यू एन, यू एन का वैल्यू दिया हुआ है five n minus three by two n cube minus one. अगर एंथ टर्म दिया हुआ है तो देखिए हम लोग दूसरा काम करेंगे, सोचेंगे कि यहाँ पे एंथ टर्म में क्या करें, जो भी एन वाला पार्ट है ना उसको हम लोग कॉमन बाहर निकालेंगे। एन अगर यहाँ से बाहर निकालेंगे तो यहाँ पे बचेगा फाइव, और यहाँ पे कुछ नहीं था तो यहाँ पे हम लोग डिवाइड में एन लिखेंगे। क्यों? क्योंकि एन बाहर निकाले हैं कॉमन, ये चीज़ आपको थोड़ा सा समझ में आना चाहिए, ठीक है। एन यहाँ पे बाहर निकाले हैं मतलब कुछ नहीं था, तो यहाँ पे देखिए अगर हम लोग यहाँ पे मल्टीप्लाई करके देखें ना तो एन से एन कट जाएगा, ठीक है, इसलिए हम लोग यहाँ पे बाहर निकाले हैं तो डिवाइड में लिखेंगे। याद रखिएगा जितना बाहर निकालेंगे उतना ही डिवाइड में हम लोग लिखेंगे। तो यहाँ पे five by sorry minus three by n हो जाएगा। नीचे में देखिए एन का पावर थ्री है, तो यहाँ पे एन का पावर थ्री बाहर निकालेंगे तो टू आएगा माइनस, यहाँ पे वन था तो वन के नीचे कुछ नहीं था तो एन का पावर थ्री हो जाएगा, ठीक है।
चलिए अब हम लोग अगला काम क्या करेंगे, एन से एन क्यूब को अगर कटाएंगे तो ये आ जाएगा one by n square, one by n square आएगा। बाकी का जो सेम चीज़ जो ऊपर लिखा हुआ है सेम वैसे ही लिखा हुआ है, वही चीज़ लिखा हुआ है। उसके बाद अगला काम हम लोग करेंगे, देखिए जैसे one by n square one by n cube ऐसे कुछ फॉर्म में अगर आ जाएगा तो अगला काम हम लोग क्या करेंगे, अगला काम हम लोग करेंगे कि एक ऑक्सिलरी सीरीज खुद से बनाएंगे। कैसे, बहुत लोगों को कन्फ्यूजन होता है, मैंने खुद पढ़ा है, मैंने खुद देखा है कि मेरे क्लास में लगभग हर एक स्टूडेंट को, हर एक गर्ल्स हो चाहे बॉयज हो, सबको को कन्फ्यूजन रहता था कि हम लोग ऑक्सिलरी सीरीज कैसे चुनेंगे। तो देखिए आपको क्या करना है, जैसे आप यहाँ पे एन वाला निकाल लिए ना, आपको यहाँ पे देखना है कितना लिखा हुआ है, तो वन बाई एन स्क्वायर लिखा हुआ है। आपको कुछ नहीं करना, आंख बंद करना है और सेम यही चीज़ को आपको कन्वर्जेंट सीरीज मान लेना है। हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, अब कन्वर्जेंट सीरीज मान ले रहे हैं, सॉरी ऑक्सिलरी सीरीज मान ले रहे हैं, कंसीडर एन ऑक्सिलरी सीरीज मान ले रहे हैं समेशन ऑफ वी एन जो कि हमारा वन बाई एन स्क्वायर है। समेशन ऑफ वी एन कोई ऑक्सिलरी सीरीज जो हम लोग खुद से मान रहे हैं, और ये कितना है वन बाई एन स्क्वायर। अब हम लोग देख रहे हैं कि समेशन ऑफ वी एन मतलब summation of one by n square. ये देखिए कुछ हमारा पी सीरीज टेस्ट जो हमने पढ़ा था ना पिछले दो तीन क्लास पहले, चार क्लास पहले, तो वही सेम चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है। हाँ, और एक चीज़ मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि infinite series का शुरू से अगर आपको पढ़ना है ना तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप पूरा का पूरा infinite series शुरू से देख सकते हो। आपको हो सकता है दो तीन क्लास शुरू की समझ में ना आए तो आपको पेशेंस रखना है, आपको सब कुछ नोट करते हुए चलना है, आपको खुद फील आएगा कि हम लोग कहीं पे पैसा दे के पढ़ रहे हैं। हाँ, हालांकि यहाँ पे मैं आपसे पैसा चार्ज नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, लेकिन आपको फील आएगा अगर आप तीन से चार क्लास लगातार देखेंगे तो, और अगर आप पढ़ना चाहे तो, बाकी आपकी मर्जी। चलिए, तो यहाँ पे अगर हम लोग यहाँ पे मान ले रहे हैं तो हम लोगों ने पी सीरीज में एक चीज़ पढ़ा था, पी सीरीज टेस्ट में, कि अगर कोई भी हमारा सीरीज होता है ना one by n, one by n, one by n square, one by n cube ऐसे फॉर्म में होता है ना, तो वन बाई एन के पावर पी के फॉर्म में होता है, तो अगर पी का वैल्यू हमारा एक से बड़ा होता है तो वो सीरीज कन्वर्जेंट होता है। तो देखिए ये हमारा क्या है, वन बाई एन का पावर टू है, मतलब वन बाई एन के पावर पी के फॉर्म में है, और यहाँ पे पी के जगह पे कितना है, टू है, मतलब वन से बड़ा है। तो इसीलिए जो हम मान के चल रहे हैं ना, यहाँ पे जो हम लोग ऑक्सिलरी सीरीज मान के चल रहे हैं वो क्या है हमारा, वो हमारा कन्वर्जेंट सीरीज है, कन्वर्जेंट सीरीज है। और उसके बाद हम देख रहे हैं कि ऑक्सिलरी सीरीज हमारा कन्वर्जेंट हो गया और यहाँ पे हमारा यूएन का वैल्यू भी आ गया था। तो हम लोग अब क्या करेंगे, अगला काम हम लोग करेंगे कि limit n tend to infinity U n by V n का वैल्यू निकालेंगे। तो देखिए यहाँ पे limit n tend to infinity U n का वैल्यू हम लोग यहाँ से देखिए यहाँ से पुट करेंगे, सेम टू सेम वहीं उठा के हमने यहाँ पे पुट कर दिया। वी एन का वैल्यू यहाँ पे है वन बाई एन स्क्वायर, यहाँ पे वन बाई एन स्क्वायर हमने पुट कर दिया।
बाकी आपको समझना अब यहाँ पे है थोड़ा सा, ज़्यादा कुछ नहीं। देखिए यहाँ पे वन बाई एन स्क्वायर से one by n square cut जाएगा, बचेगा कितना, five minus three by n ऊपर, नीचे बचेगा two minus one by n cube. अब देखिए यहाँ पे एन का वैल्यू कितना रखना है, इन्फिनिटी। जब एन यहाँ पे इन्फिनिटी रखेंगे तो थ्री बाई इन्फिनिटी जीरो आएगा, वैसे ही वन बाई इन्फिनिटी का क्यूब जीरो आएगा, तो फाइव माइनस जीरो फाइव ही होगा, टू माइनस जीरो टू होगा। मतलब हमें यहाँ पे फाइव बाई टू इसका वैल्यू मिल गया जो कि फाइनाइट नंबर है। तो एक चीज़ आप ध्यान रखेंगे कि limit n tend to infinity U n by V n का वैल्यू अगर फाइनाइट हमें मिल गया ना, तो अगर हमारा ये जो हम लोग ऑक्सिलरी सीरीज मान के चले थे वो कन्वर्जेंट था, तो हमारा जो पूरा सीरीज था जो हमें दिया हुआ था, जो समेशन ऑफ यू एन दिया हुआ था, वो भी हमारा क्या हो जाएगा, कन्वर्जेंट हो जाएगा। अगर यहाँ पे ये सीरीज हमारा पी सीरीज टेस्ट से डाइवर्जेंट आता, ऑक्सिलरी सीरीज अगर आता तो हमारा सीरीज डाइवर्जेंट हो जाता। कौन सा सीरीज डाइवर्जेंट हो जाता, ये जो हमें सीरीज दिया हुआ है ना, ये जो हमें सीरीज पूरा दिया हुआ है, ये सीरीज हमारा कन्वर्जेंट है। क्यों? क्योंकि हमारा जो ऑक्सिलरी सीरीज है, यहाँ पे देखिए जो ऑक्सिलरी सीरीज है ना, ये भी हमारा कन्वर्जेंट है, ये हमारा कन्वर्जेंट है। और U n by limit n tend to infinity U n by U n V n का वैल्यू आया है कितना, फाइनाइट। इसीलिए जो हमारा सीरीज दिया हुआ था ऊपर क्वेश्चन में, वो भी हमारा क्या हो जाएगा, एक कन्वर्जेंट सीरीज हो जाएगा। तो आशा है ये चीज़ आपको समझ में आया होगा। और अगर आपको कुछ थोड़ा सा भी डाउट रहा होगा तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन पूरा खुला हुआ है, आप चाहे तो वहाँ पे पूछ सकते हैं, चाहे तो इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे भी कोई भी क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं, या फिर आप चाहें तो टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक या तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया होगा या फिर मेरे चैनल पे दूसरे किसी वीडियो में आप लोग ढूंढ लीजिएगा, जिसमें आपको बहुत सारे पीडीएफ नोट्स वगैरह भी मिल जाएंगे और कुछ आपको एग्जाम के टाइम में कुछ important question वगैरह solution वगैरह भी मिल जाएंगे। हालांकि मैं उतना इस चीज़ पे एक्टिव नहीं हूँ क्योंकि मैं भी अभी थोड़ा सा जॉब को लेकर कंसर्न हूँ। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही। Thanks for watching. Video अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।